श्रीबालाजी सुपर स्पेशिलिटी अस्पताल एवं नर्सिंग कॉलिज कांग्रा के सीमडी डॉक्टर आजीश शर्मा ने कांग्रा में मित्र मिलन समारू का आयोजिन किया मकसद यही था कि कोविट काल की दौरान अपनों से व्यक्तिगत तौर पर कम मिल पाना इसी के चलते डॉक्टर आजीश ने अपनों के साथ बैठ कर अपने दुख दर्द साजो करने के लिए इस मित्र मिलन समारू का आयोजिन किया था डॉक्टर आजीश ने इस दौरान कोविट काल के दौरान आई दिक्कत परेशानियों और अपने अनुभभ भी साज़ा किये उन्होंने कहा कि यह अलग बात है कि वो कोविट काल के दौरान आपस में कम मिल पाए लेकिन अपना पन बना रहा डॉक्टर आजीश ने इस पश्ट किया कि आप सभी क्या आशिवास से पहले भी आगे बढ़ते रहे हैं अब भी इसी तरह से आगे बढ़ते रहेंगे उन्होंने ये भी कहा कि हम सब एक हैं यही हमारी ताकत है जो हमें आगे बढ़ने का साहस देती है उन्होंने कहा कि अब हमें बैटना नहीं है निरंतर चलते रहना है अपने लक्षिय को पाना है डॉक्टर आजीश शर्मारेश रिवालाजी अस्पताल पारीसर के प्रांगण में इस बड़ी बैठकायो जिन किया था इस दोरान उन्होंने स्पच्ट किया कि उनका मकसद सभी के साथ मिलना तो था ही साथ ही आगे भी इसी तरह एक दूसरे के दुखदर्द को साजह करते रहना है जिसकी शुरुवात उन्होंने रविवार को कर दी है साथ ही कहा कि ये मेल मिलाप आगे भी इसी तरह होता रहेगा डॉक्टर राजेश शर्मा ने उपस्ति जनों से स्पष्ट किया है कि उनका मकसद सेवा करना है चुनाफ तो एक जरिया है उन्होंने ये भी कहा है कि पार्टी स्तर पर अजो जिम्मेदारियां उन्हें मिली है उनका वो बकु भी निर्वहन करते आ रहे है आगे भी पार्टी जिस तरह का आदेश उन्हें देगी वो उस पर ख़़ा उतरने का प्रयास नहीं बलके आप सभी के सही योग से खरा उतरने में काम्याग भी होंगे इसी मित्र मिलन समारों में महिलाओं ने भी खासी तादाद में अपनी फागिदारी दर्श करवाई करवाल करवा है झाल